नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand खतियान नीति में युवाओं से मिले सुझाव किया जा रहा शामिल। शिक्षा मंत्री। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के मंत्री जगरनाथ महतो ने कहा है कि राज्य में उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान आधारित नियोजन नीति ही बनेगी। उनके अनुसार सात लाख युवाओं से मिले सुझाव के आधार पर नीति में कुछ संशोधन किया जा रहा है, जिसका प्रारूप तैयार कर लिया गया है। संशोधन के साथ उस पर स्वीकृति के लिए विधेयक दोबारा राज्यपाल को भेजा जाएगा। उन्होंने यह भी कहा है कि कोई भी नियोजन नीति Jharkhand और झारखंडियों के हित में ही बनेगी। मंत्री ने कहा है कि जैक की मैट्रिक तथा इंटरमीडिएट की परीक्षा सरहुल के दिन ही नहीं होगी, इसकी तिथि बदली जाएगी। उन्होंने कहा है कि परीक्षा के कार्यक्रम में त्रुटि हुई है, लेकिन उसमें सुधार किया जाएगा। दरअसल जैक द्वारा घोषित कार्यक्रम में 24 मार्च को भी परीक्षा की तिथि तय कर दी गई है, जबकि इस दिन सरहुल है। सरहुल के अवसर पर सरकारी छुट्टी भी रहती है। बता दें, जैक ने 24 मार्च को मैट्रिक की गणित, इंटरमीडिएट की साइकोलॉजी, बिजनेस स्टडी और भूगोल की परीक्षा की तिथि तय कर दी है। अब इस तारीख में बदलाव किया जाएगा। Jharkhand में लगातार मौसम में गर्मी देखी जा रही है। तापमान में धीरे धीरे वृद्धि हो रही है। आने वाले दिनों में मौसम में और बदलाव देखा जाएगा। बता दें, 25 फरवरी को पश्चिमी हिमालय क्षेत्र में वेस्टर्न डिस्टर्बेंस का क्षेत्र बनने जा रहा है। मौसम पर इसका असर पड़ सकता है। इस वक्त Jharkhand में सिर्फ पछुआ हवा चल रही है। राज्य में अधिकतम तापमान सैंतीस पॉइंट दो डिग्री तक पहुंच गया है, जबकि न्यूनतम तापमान ग्यारह पॉइंट एक डिग्री दर्ज किया गया। बता दें, पिछले 24 घंटे के आंकड़े हैं। मौसम केंद्र Ranchi ने बताया है कि इस दौरान जमशेदपुर सबसे गर्म जगह रहा, जबकि सिमडेगा का न्यूनतम तापमान सबसे कम रहा। आने वाले पाँच दिनों में राज्य के उच्चतम या न्यूनतम तापमान में कोई बड़ा बदलाव नहीं आएगा। होली से पहले Jharkhand में बर्ड फ्लू की दस्तक। Jharkhand के बोकारो में बर्ड फ्लू की पुष्टि के बाद जिला प्रशासन अलर्ट हो गया है। सभी पोल्ट्री फार्म से सैंपल मंगाए गए हैं। बर्ड फ्लू से संक्रमित चिकन के मिलने पर पोल्ट्री फार्म के एक किलोमीटर के दायरे में आने वाले पूरे इलाके को इन्फेक्टेड जोन घोषित करने को कहा गया है। वहीं दस किलोमीटर के दायरे में आने वाले इलाके सर्विस लाइन जोन में रहेंगे। स्वास्थ्य विभाग की टीम ने पोल्ट्री फार्म में तैनात हैंडलर एवं कर्मियों को 10 दिन तक क्वारंटाइन में रहने का निर्देश दिया है। केंद्रीय टीम की मौजूदगी में 1040 अंडे और चिकन को खत्म कर दिया गया है। बता दें, बर्ड फ्लू मुख्य रूप से बतख, मुर्गी और समुद्री पक्षियों को संक्रमित करता है। वहीं इंसान बर्ड फ्लू से संक्रमित चिकन, अंडा आदि खा लेता है तो उसमें भी इसकी वजह से कई तरह की परेशानी उत्पन्न हो जाती है। हेल्थ एक्सपर्ट कहते हैं कि अगर किसी व्यक्ति ने संक्रमित अंडा या चिकन अथवा बतख के मांस का सेवन कर लिया तो उसे निमोनिया, किडनी और हृदय संबंधी परेशानी हो सकती है। अगर उसका जल्द इलाज नहीं कराया गया तो जीवन खतरे में पड़ सकता है।
सीनियर राष्ट्रीय महिला हॉकी चैंपियनशिप सेमीफाइनल में Jharkhand की टीम। 15 फरवरी से आंध्र प्रदेश के काकीनाडा में आयोजित तेरहवीं हॉकी इंडिया सीनियर महिला राष्ट्रीय हॉकी चैंपियनशिप 2023 में Jharkhand की टीम सेमीफाइनल में पहुँच गई। गुरुवार को खेले गए क्वार्टर फाइनल मुकाबले में Jharkhand टीम ने पंजाब को दो जीरो गोल से पराजित किया है। बता दें, Jharkhand की ओर से अलका डुगडुग ने अड़तालीसवें मिनट में और अलबेला रानी टोपो ने पंद्रहवें मिनट में एक एक फील्ड गोल किए हैं। Jharkhand महिला हॉकी टीम ने दोनों गोल चौथे क्वार्टर में किए हैं। अलबेला रानी टोप्पो को क्वार्टर फाइनल में शानदार प्रदर्शन के लिए प्लेयर ऑफ द मैच चुना गया। Jharkhand टीम के सेमीफाइनल में पहुँचने पर हॉकी इंडिया के महासचिव सह हॉकी Jharkhand के अध्यक्ष भोलानाथ सिंह सहित हॉकी Jharkhand के तमाम समस्त पदाधिकारियों ने बधाई दी और अगले मैच के लिए शुभकामनाएँ दी है। Jharkhand में बंद होगी प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना। पलामू सांसद विष्णु दयाल राम का कहना है कि Jharkhand में प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना को बंद किया जा रहा है। इस बारे में राज्य सरकार को एक मसौदा तैयार कर केंद्र को भेजना चाहिए ताकि ये योजना Jharkhand में सुचारू रूप से चल सके। बता दें, पलामू सांसद विष्णु दयाल राम की माने तो Jharkhand में प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना को बंद किया जा रहा है। इस योजना के तहत गाँव को प्रखंड और जिला मुख्यालय से जोड़ा जाना था। Jharkhand में इस योजना के बंद होने के बाद सैकड़ों गाँव प्रभावित होने वाले हैं। पलामू सांसद की माने तो इस योजना के तहत अब पाँच वर्ष या उससे अधिक समय से बने हुए रोड की मरम्मत का ही कार्य होगा। योजना के तहत नए रोड का निर्माण कार्य बंद कर दिया जाएगा। संगीत नाटक अकादमी अवार्ड से सम्मानित हुए बांसुरी वादक पंडित चेतन जोशी। इस्पात नगरी बोकारो में 25 साल सेवा दे चुके प्रसिद्ध बांसुरी वादक पंडित चेतन जोशी को गुरुवार 23 फरवरी 2023 को नई दिल्ली में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने संगीत नाटक अकादमी अवार्ड 2019 प्रदान किया है। बता दें, संगीत जगत में उनके योगदान को देखते हुए उन्हें अवार्ड मिला है। पंडित जोशी भारतीय शास्त्रीय संगीत के जाने माने बांसुरी वादकों में गिने जाते हैं। बोकारो उनकी कर्मभूमि रही है, इसलिए उनकी उपलब्धि पर स्टील सिटी बोकारो गौरवान्वित है। बांसुरी वादक के रूप में पंडित चेतन जोशी के कैरियर की शुरुआत उन्नीस सौ सतासी में सेक्टर पाँच के श्री गुरु गोविंद सिंह विद्यालय में बतौर संगीत शिक्षक हुई। वहीं उन्नीस सौ अट्ठासी में वह वहाँ से दिल्ली पब्लिक स्कूल सेक्टर चार में संगीत शिक्षण कार्य के लिए आए। वहीं डीपीएस बोकारो में जनवरी 2012 तक वह विभिन्न पदों पर कार्यरत रहे। रामगढ़ उपचुनाव सभा में जमकर बरसे cm Hemant. मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने गुरुवार 23 फरवरी 2023 को यूपीए प्रत्याशी बजरंग महतो के पक्ष में रामगढ़ जिला अंतर्गत चितरपुर स्थित ट्रेनिंग कॉलेज के मैदान एवं गोला के रकुआ में आयोजित चुनावी सभा को संबोधित किया।
मुख्यमंत्री ने कहा है कि रामगढ़ उपचुनाव में मां की ममता जनता की अदालत में है। पूर्व विधायक ममता देवी को न्याय दिलाने के लिए आज हम जनता की अदालत में खड़े हैं। जनता की अदालत सबसे बड़ी अदालत होती है। जनता ही देश के प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री, सांसद और विधायक चुनता है। इस उपचुनाव में लोकतंत्र जीतेगा और विपक्ष का धनतंत्र हारेगा। उन्होंने कहा है कि कसाई के दिल में भी संवेदना होता है, लेकिन भाजपा आजसू के लोगों के मन में कोई संवेदना नहीं है। एक मासूम बच्चे से उनकी मां को छीन कर उन्हें जेल में डलवा दिया। मां से बच्चों को अलग करने का पाप छोटा मोटा पाप नहीं है, यह गौ हत्या के बराबर का पाप है। यह झारखंडी विरोधी लोग हैं, ये लोग नहीं चाहते हैं कि गरीब का प्रतिनिधि उन्हें हक और अधिकार दिलाए। गर्भवती महिलाओं की प्रसव पूर्व जांच में सुधार, आयरन दवा में फिसली सरकार। राष्ट्रीय स्वास्थ्य अभियान के तहत Jharkhand में गर्भवती महिलाओं के निबंधन तथा एंटीनेटल जांच से लेकर अन्य सुविधाओं में सुधार हुआ है, लेकिन चिंता की बात यह है कि हम गर्भवती महिलाओं को आयरन फोलिक एसिड की दवा देने में ही फिसल गए हैं। Jharkhand में अब पाँच साल में होगी पुरानी सड़कों की मरम्मत। ग्रामीण इलाकों में सड़कों की मरम्मत को लेकर सड़क के न्यूनतम दस वर्ष पुरानी होने की शर्त हटाने की तैयारी है और जर्जर सड़क भले ही पाँच साल पुरानी हो, मरम्मत कराने में कोई अड़चन नहीं होगी। बता दें, ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम की पहल पर यह प्रस्ताव तैयार हो चुका है और इस पर कैबिनेट की बैठक में चर्चा होने की उम्मीद भी है। Jharkhand के तीन कलाकारों को राष्ट्रपति ने संगीत नाटक अकादमी से नवाजा। नई दिल्ली के विज्ञान भवन में गुरुवार को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने Jharkhand के तीन कलाकारों को संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार प्रदान किया है। Ranchi के अजय मलकानी को नाटक के क्षेत्र में, वहीं बोकारो के चेतन जोशी को बांसुरी वादन व जादूगोड़ा के दुर्गा प्रसाद मुर्मू को संगीत व नाटक के क्षेत्र में योगदान के लिए प्रदान किया गया है। बोकारो में बर्ड फ्लू की पुष्टि से राज्य में चिकन कारोबार पर असर। बोकारो जिले में बर्ड फ्लू के केस की पुष्टि होने के बाद राज्य के विभिन्न क्षेत्रों में इसका असर देखने को मिल रहा है। खास करके चिकन के व्यापार पर इसका सबसे ज़्यादा असर पड़ा है। राजधानी Ranchi सहित राज्य के सभी क्षेत्रों में लोग चिकन खरीदने से परहेज कर रहे हैं। बता दें, बोकारो में बर्ड फ्लू के केस मिलने के बाद इसके व्यापार पर काफ़ी असर पड़ा। Jharkhand small scale industries association के उपाध्यक्ष राजीव रंजन बताते हैं कि पूरे Jharkhand की बात करें तो 200 से 500 करोड़ का चिकन का व्यापार हर वर्ष होता है। सबसे ज़्यादा हजारीबाग, Ranchi, जमशेदपुर, धनबाद और बोकारो में लोग इस व्यापार से जुड़े हैं। Jharkhand चिकन के व्यापार में एक हब बन चुका है, इसलिए बाहर की भी कई कंपनियां Jharkhand में चिकन की सप्लाई करती है।
रामगढ़ उपचुनाव के दौरान हिंसा होने की आशंका। रामगढ़ उपचुनाव में एनडीए ने हंगामा होने की आशंका जताई है। इसको लेकर गुरुवार को एनडीए शिष्टमंडल मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी से मुलाकात की है और अतिरिक्त पुलिस बल की प्रतिनियुक्ति की मांग की। बता दें, रामगढ़ विधानसभा उपचुनाव से चार दिन पहले आरोप प्रत्यारोप का दौर शुरू हो गए हैं। आजसू की ओर से ये मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी को ज्ञापन देकर संवेदनशील बूथों पर अतिरिक्त केंद्रीय पुलिस बल की प्रतिनियुक्ति की मांग की गई। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार से गुरुवार को मिले एनडीए शिष्टमंडल ने ज्ञापन सौंपा। इसमें कहा गया है कि चुनाव के दौरान असामाजिक तत्वों द्वारा बूथों पर माहौल खराब किया जा सकता है। इस आशंका को देखते हुए समय रहते आवश्यक कदम उठाने की मांग की गई है। योग्य किसानों को केसीसी ऋण उपलब्ध कराना प्राथमिकता। खूंटी डीसी खूंटी डीसी शशि रंजन की अध्यक्षता में कृषि विभाग द्वारा क्रियान्वित योजनाओं की समीक्षा बैठक का आयोजन किया गया। इस दौरान मुख्य रूप से किसान क्रेडिट कार्ड योजना, प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना और मुख्यमंत्री ऋण माफी योजना के तहत कार्य की प्रगति की समीक्षा की गई। किसानों को केसीसी ऋण उपलब्ध कराने के दिशा निर्देश दिए गए। निर्देश दिया गया है कि केसीसी से संबंधित लक्ष्य को शत प्रतिशत प्राप्त करना सुनिश्चित किया जाना चाहिए। रामगढ़ उपचुनाव में अर्जुन मुंडा ने झोंकी ताकत। गुरुवार को रामगढ़ विधानसभा के गोला, बरलंगा एवं कैंट मंडल द्वारा पन्ना प्रमुख सम्मेलन का आयोजन हुआ। बरलंगा मंडल के जोगिया बाबा में केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा, गोला मंडल के कुसुमडीह के होटल रिया में विधायक दल ने नेता सह पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी एवं रामगढ़ पटेल चौक स्थित पटेल छात्रावास के सभागार में भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रघुवर दास कार्यक्रम में मुख्य अतिथि के रूप में शामिल हुए। बता दें, कार्यक्रम को संबोधित करते हुए रघुवर दास ने कहा है कि यह उपचुनाव आशावाद और निराशावाद के बीच है। Jharkhand का विकास तो रुका ही है, पर Jharkhand की जनता बढ़ते अपराध, नाकाम और शिथिल सरकार से दुखी भी है। एक तरफ जहां प्रतिवर्ष रोजगार देने के झूठे वायदे कर सत्ता में आते ही हेमंत सोरेन अपने पूरे परिवार के साथ Jharkhand को लूटने में व्यस्त है, वहीं दूसरी तरफ सहिया दीदियों और पारा शिक्षकों पर मुख्यमंत्री के निर्देश पर पुलिस की लाठियां चटका रही है। मॉडल स्कूलों में कक्षा छः में नामांकन के लिए आवेदन तिथि 10 दिन और बढ़ेगी। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल जैक द्वारा आगामी शैक्षणिक सत्र से शुरू होने वाले मॉडल स्कूलों में कक्षा छः में नामांकन के लिए आवेदन की तिथि बढ़ा दी गई है। पहले इन स्कूलों में आवेदन करने की तिथि 28 फरवरी तक थी। बता दें, कई कारणों से स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के सचिव के रवि कुमार ने जैक अध्यक्ष को निर्देश दिया है कि आवेदन भरने की तिथि 10 दिन बढ़ाई जाए। सचिव ने अपने निर्देश में कहा है कि आवेदन फॉर्म भरने में बच्चों को अपने जन्म एवं आवासीय प्रमाण पत्र बनवाने में समय लग रहा है। इससे बच्चों को नामांकन के लिए आवेदन करने में परेशानी हो रही है। इसे देखते हुए आवेदन भरने में दो तरह का बदलाव करें।
Jharkhand शिक्षा परियोजना के कर्मी एक जिले में तीन साल तक दे सकेंगे सेवा। राज्य में अब Jharkhand शिक्षा परियोजना के कर्मी एक जिला में अधिकतम तीन साल व एक प्रमंडल में अधिकतम छः साल तक अपनी सेवा दे सकेंगे। इसके बाद उनका स्थानांतरण होगा। Jharkhand शिक्षा परियोजना कार्यकारिणी परिषद ने कर्मियों की स्थानांतरण पदस्थापना नियमावली को अपनी मंजूरी दे दी है। राज्य में अभी तक कर्मियों का स्थानांतरण की कोई नियमावली नहीं थी। फिलहाल आवश्यकता के अनुसार प्रखंड स्तर के कर्मियों का जिला स्तर से व राज्य कैडर के लिए जिला स्तरीय पदाधिकारी व कर्मियों का राज्य स्तर से स्थानांतरण किया जाता था। नियमावली नहीं होने के कारण कर्मी स्थानांतरण का विरोध भी करते रहे थे। लोहरदगा में होटल व्यवसायी की हत्या। लोहरदगा जिले के कुड्डू थाना क्षेत्र में फिर एक बार अपराधियों ने दुस्साहस का परिचय देते हुए हत्या की घटना को अंजाम दिया है। एक बार अपराधियों ने एक होटल व्यवसायी की निर्मम तरीके से हत्या कर शव को लोहरदगा Ranchi मुख्य पथ में कुड्डू थाना क्षेत्र के ढुलुआ घुट्टा पुल के नीचे फेंक दिया था। पुलिस ने ग्रामीणों की सूचना पर शव को बरामद कर लिया है। मृतक की पहचान कुड्डू ब्लॉक मोड़ निवासी होटल व्यवसायी चतुर्भुज साहू के पुत्र प्रदीप साहू के रूप में हुई है। इधर घटना से आक्रोशित ग्रामीणों ने लोहरदगा Ranchi मुख्य पथ को जाम कर दिया है। Jharkhand में बदली मैट्रिक इंटर एग्जाम की डेट। Jharkhand में मैट्रिक इंटर की परीक्षा 14 मार्च से शुरू होने वाली है। सरहुल त्यौहार को देखते हुए 24 मार्च को होने वाली परीक्षा की तिथि आगे बढ़ाने का निर्णय ले लिया गया है। Jharkhand के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने कहा है कि मैट्रिक इंटर की परीक्षा का डेट आगे बढ़ाई जाएगी, कहीं किसी तरह की विरोध करने की जरूरत नहीं है। आपको बता दें कि Jharkhand में मैट्रिक इंटर की परीक्षा की डेट 14 मार्च को निर्धारित की गई थी। 24 मार्च को सरहुल का त्यौहार था। परीक्षा की तिथि को लेकर कई जगह खबर प्रकाशित हो रही थी। धन्यवाद।